हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं कृतिका पांडे और आज मैं आपको बताऊंगी MS Excel में transpose फंक्शन का यूज मल्टीपल तरीके से कैसे किया जाता है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि transpose फंक्शन होता क्या है, उसका यूज क्या है। तो देखिए, जैसे हमारे पास यहाँ पर आप देख सकते हैं टेबल बनी हुई है। इस टेबल में जितना भी डेटा है वो आप देख रहे हैं सारा डेटा वर्टिकल है। वर्टिकल का मतलब ये होता है कि देखिए हर एक कॉलम में अपना अपना डेटा है। नेम है तो सारे एक ही कॉलम में, कॉन्टैक्ट नंबर, सैलरी, सिटी, जितना भी डेटा है सब एक कॉलम में है। ऐसे डेटा को हमेशा वर्टिकल डेटा कहते हैं। अब अगर कोई आपसे कह दे कि ये जो डेटा है ये हमें हॉरिजॉन्टल बनाना है, मतलब ये जितना भी डेटा है इसको हमें हॉरिजॉन्टली लिखना था, वर्टिकली नहीं लिखना था, या फिर यही कि इसी की कॉपी एक हमें हॉरिजॉन्टल बनानी है, तो अब अगर हम एक एक करके डेटा को हॉरिजॉन्टल टाइप करेंगे तो बहुत टाइम लगेगा। तो transpose फंक्शन यही करता है, वर्टिकल डेटा को हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल डेटा को वर्टिकल बनाता है। हॉरिजॉन्टल का मतलब ये होगा कि जितने भी ये हेडर्स अलग-अलग कॉलम में हैं, फिर ये सब अलग-अलग रो में आएंगे। ये जो डेटा आपका वर्टिकल है ये सारा ऐसे हॉरिजॉन्टल बनता चला जाएगा अलग-अलग रोज में, ठीक है। तो ये काम होता है transpose फंक्शन का। अब इसी transpose फंक्शन को आज हम तीन तरीके से यूज करके देखेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं हमारा पहला तरीका क्या है। तो इस डेटा को अगर हमें हॉरिजॉन्टल बनाना है तो इस डेटा को सबसे पहले हम सेलेक्ट करेंगे और कंट्रोल सी से इसे हम कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद जहां भी डेटा ये हमें एज अ हॉरिजॉन्टल चाहिए होगा वहां पर अपना हम कर्सर रखेंगे और कर्सर रखने के बाद में पेस्ट पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ से पेस्ट स्पेशल पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद हमें यहाँ से transpose पर क्लिक कर देना है। transpose पर जैसे ही आप क्लिक करके ओके करते हैं तो आप देखेंगे कि जितना भी हमारा डेटा था वो सारा क्या हो चुका है, हॉरिजॉन्टल आ चुका है। आप देख सकते हैं डेटा हमारा पूरा इधर दिख रहा है। कुछ डेटा आपको इस तरीके से नंबर नंबर जैसे दिख रहे हैं, इसका मतलब ये है कि कॉलम का साइज छोटा है। अब आप देखेंगे कि सारा डेटा हमारा हॉरिजॉन्टल हो चुका है। आप इसे थोड़ा सा इसे ड्रैग करके देख लीजिए। सारे जो हेडर्स थे वो एक ही अलग-अलग सारी रो में आ गए हैं और जो हमारा डेटा था अलग सब एक ही कॉलम में, वो सब क्या हुआ, अलग-अलग कॉलम में ऐसे एक रो में आ चुके हैं। तो ये होता है हमारा transpose फंक्शन। पर अब देखिए इस transpose में प्रॉब्लम क्या है। जैसे मान लिया आप देख सकते हैं कि हमारा ये जो डेटा है, मान लिया कि देखिए ये जैसे सैलरी लिखी हुई है, ये सैलरी किसकी है, 1001, रमन की सैलरी है 35,000। अब देखना जैसे ये इधर जो हमने रमन की सैलरी जो हमारे वर्टिकल डेटा में है 35,000, अगर हम इसमें यहाँ पर चेंजेस करें और इसे हम कर दें यहाँ से 40,000, तो देखना जो हमने इधर चेंजेस किए हैं वो इधर हमारे अपडेट नहीं हुए, यहाँ पर अभी भी 35,000 है। अगर किसी दूसरे की भी सैलरी यहाँ से हम 12,000 करते हैं तो वो भी सैलरी यहाँ पर अपडेट नहीं हुई। मतलब जब भी अब हम अपनी वर्टिकल टेबल में कोई भी चेंजेस करेंगे वो इधर नहीं होंगे।
तो अब मैं आपको दूसरा तरीका इसका बताऊंगी transpose फंक्शन को यूज करने का, जिसमें क्या होगा कि टेबल तो transpose होगी होगी, साथ ही साथ इस वाले डेटा का एक लिंक क्रिएट हो जाएगा ट्रांसपो आपकी हॉरिजॉन्टल टेबल में, मतलब वर्टिकल टेबल का एक लिंक जैसा क्रिएट हो जाएगा हॉरिजॉन्टल टेबल में, ताकि आप वर्टिकल टेबल में जब भी कभी कोई चेंजेस करेंगे तो वो हॉरिजॉन्टल टेबल में अपने आप हो जाया करेंगे। ठीक है, तो चलिए अब हम देख लेते हैं इसका दूसरा तरीका। तो हमें देखिए सबसे पहले क्या करना है, जैसे देखिए जैसे हमारे पास ये डेटा है, अब अगर हम ये चाहें कि हम ये डेटा सारा ऐसे, मतलब जितना भी ये सेल का वैल्यू है उस सबको हम सेल का फॉर्मूला बना लेते हैं। सेल का फॉर्मूला बनाने के लिए इक्वल टू लगाते हैं और उस वाले सेल को सिलेक्ट करते हैं, एंटर कर देते हैं। तो क्या होता है, ए वन का डेटा इसमें आ गया। जब भी आप इस पर क्लिक करोगे तो देखिए यहाँ पर क्या लिख के आएगा, ए वन। आप इस पे डबल क्लिक करोगे तो लिख के आएगा ए वन। इसका मतलब क्या है कि इसमें ए वन वाला फॉर्मूला इसमें एंटर हो गया है। तो ए वन में अब जो भी डेटा होगा वो इधर आएगा। ऐसे हमने इक्वल टू लगाया, यहाँ पर ये ले लिया। पर अगर अब ये काम हम इस तरीके से करेंगे तो ये बहुत ज्यादा टाइम टेकिंग हो जाएगा। इसको करने का एक आसान तरीका ढूंढ लेते हैं transpose के तरीके से, transpose फंक्शन की मदद से। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर लगाएंगे इक्वल टू transpose, ठीक है, ब्रैकेट ओपन करेंगे। अब यहाँ से कह रहा है कि आप एरे सेलेक्ट करो, तो एरे में हम पूरा डेटा लेते हैं और इसको ब्रैकेट क्लोज करते हैं और एंटर कर देते हैं। पर देखिए यहाँ पर हमारा डेटा अभी transpose नहीं हुआ। ये क्यों नहीं हुआ? ऐसा इसलिए नहीं हुआ क्योंकि हमने पूरी टेबल को transpose करने के लिए बोला है। अब ये पूरी टेबल का डेटा जो है ये सब एक सेल में कैसे transpose हो जाएगा, है ना। अगर एक सेल में हम फंक्शन लगाएंगे तो एक सेल में तो पूरा ट्रांस पूरा डेटा आएगा नहीं, तो इसीलिए हमारा वैल्यू फाइंड नहीं कर रहा है। अब हमें क्या करना है इसमें, देखिए हम क्या करेंगे कि हम इसमें अपने आप से एक रेंज को ऐसे कुछ सेलेक्ट कर लेंगे पहले से, एक आइडिया लेने के लिए। तो हमने यहाँ पे देखिए ये रेंज ऐसे सेलेक्ट कर ली है अपने आप से, ताकि हम जितनी रेंज सेलेक्ट करेंगे फिर उतने में तो डेटा हमारा आ ही जाएगा ना। तो हमने यहाँ पे ऐसे कुछ रैंडमली कोई ऐसे रेंज सेलेक्ट कर ली। अब हम यहाँ से transpose फंक्शन का यूज करते हैं। तो हमने यहाँ पे लगाया transpose, ब्रैकेट ओपन किया और यहाँ से हमने अपने डेटा को सेलेक्ट कर लिया। इसे हमने क्लोज किया। अब आपको क्या करना है, आपको एंटर नहीं प्रेस करना है, आपको यहाँ पर शिफ्ट कंट्रोल और एंटर प्रेस करना है। क्या आपको करना है, शिफ्ट कंट्रोल और एंटर आपको एक साथ प्रेस करना है। जैसे आप एक साथ प्रेस करेंगे आपका डेटा यहाँ पर आ जाएगा। आप देखेंगे हमारा डेटा जितना भी था सब इधर आ चुका है। लेकिन क्या अभी इसमें डेटा कम है? देखिए एक तो हम देख रहे हैं कि यहाँ पे ये जो सैलरी के बाद सिटी नहीं आया है, नहीं आया ना सैलरी के बाद सिटी। और दूसरा क्या हुआ है कि यहाँ पर देखिए एक हजार मतलब one zero one zero one zero one one का डेटा इधर नहीं आया है। यहाँ पर जीरो सीधे सिर्फ वन जीरो जीरो नाइन तक का डेटा आया है, मतलब लास्ट के दो लोगों का डेटा मिस है, मोहन का भी निक का भी, और साथ में सिटी भी मिस है। तो ऐसे सिचुएशन में हम लोग क्या करते हैं ज्यादातर कि इस डेटा को ऐसे पकड़ के और नीचे एक बार ऐसे स्क्रॉल कर लेते हैं, तो हम सोचते हैं कि सिटी का डेटा आ जाएगा।
लेकिन इसमें सिटी का डेटा नहीं आया, गलत डेटा आया है, है ना, इसमें गलत डेटा आ गया है, सही डेटा नहीं आया है। और ऐसे ही अगर इसे हम आगे दो बार और बढ़ाएं ताकि जो दो लोगों का डेटा मिसिंग है, अगर हम दो बार इसे और आगे ऐसे ड्रैग कर दें तो भी हमारा डेटा सही नहीं आया, गलत डेटा आया यहाँ पर। अब इसे सही हमें कैसे करना है, तो आप जब इस तरीके से ड्रैग कर दोगे गलत डेटा आ जाएगा। इसके बाद आपको इसको ऐसे सेलेक्ट रखना है और आपको यहाँ पर क्लिक करना है इस फॉर्मूला बार में, और यहाँ से आपको एक बार फिर से प्रेस करना है शिफ्ट कंट्रोल एंटर। जैसे ही देखना हम प्रेस करेंगे आप देखेंगे सिटी का भी डेटा सही हो चुका है और साथ ही साथ लास्ट में जो 1010 मोहन का डेटा था और 1011 निक का जो डेटा था वो भी यहाँ पर फाइंड हो चुका है। तो इस तरीके से देखिए आप transpose फंक्शन का यूज कर सकते हैं बहुत आसानी से। और मैं इसमें आपको एक चीज और भी बता दूं, इसे हम पहले एक बार सही कर लेते हैं ताकि हमारा कॉन्टैक्ट नंबर दिखाई दे। अब इसमें देखिए मैं आपको एक चीज और भी बता देती हूँ, देखना अब जब भी कभी हम वर्टिकल डेटा में कोई भी चेंजेस किया करेंगे तो वो यहाँ पर हुआ करेंगे। जैसे देखिए ये जो रमन की सैलरी है 35,000 और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं रमन की सैलरी है 35,000। अब इसे अगर हम यहाँ से करें 45,000 और इसे हम एंटर करते हैं तो आप देखेंगे कि यहाँ पर भी 45,000 हो चुकी है। ऐसे दूसरे की सैलरी 10,000 है ये, और इसे अगर हम कर देते हैं 15,000, देखना आप जैसे ही यहाँ 15,000 करेंगे तो यहाँ पर भी हो जाएगी। ये देखिए तो ये क्या हो गया है कि ये टेबल एक दूसरी टेबल से लिंक हो चुकी है, एक, एक तो transpose भी हो गई, दूसरे ये लिंक भी हो चुकी है। तो ये तो था हमारा दूसरा तरीका, इस तरीके से भी आप इसका यूज कर सकते हैं, ठीक है, transpose का। अब हम यूज करेंगे एक तीसरा तरीका, ठीक है, यहाँ से हम क्लियर ऑल कर देते हैं। अब हम आपको बताते हैं transpose को यूज करने का तीसरा तरीका, ठीक है, जो कि ज्यादातर लोग नहीं जानते हैं। तो देखते हैं तीसरा तरीका हमें कैसे यूज करना है। हमें सबसे पहले क्या करना है कि हमें यहाँ पर लिखना है ए वन। ए वन क्या है, ए वन का हमें वैल्यू लेना है, तो हमने यहाँ पर लिख लिया ए वन, ठीक है, ताकि ए वन का डेटा इसमें आ जाए, बी टू, फिर A two, A three, A four, A five, A six, ऐसे करके सबका डेटा हम ले लेंगे। लेकिन हम ऐसे ए वन नहीं लेंगे, ए वन के पहले हम यहाँ पर कोई एक कुछ भी एक वर्ड टाइप कर देंगे जो कि हम सब में टाइप करेंगे। उसका रीजन क्या है वो हम आपको आगे बताएंगे। जैसे मैंने यहाँ पर सिर्फ के आर लिख दिया है, अपना नाम है मेरा कृतिका, तो उससे मैंने के आर लिख दिया। अब एक के आगे मैंने के आर लिखा, ए वन लिखा। अब हम देख लेते हैं कि कितने हमारे ये हैं, एक मतलब ये टोटल हमारे 12 रो में, अ, मतलब 12 डेटा है एक कॉलम में, जिन्हें हमें इधर ऐसे हॉरिजॉन्टली लेके आना है। तो इसको हम कहाँ तक ड्रैग कर लेंगे, इसे हम 12 तक ड्रैग कर लेंगे। आप देखेंगे कि इसे हम ड्रैग कर लेते हैं 12 तक की, हो गया है, ठीक है। इतना करने के बाद में ए वन का तो हमें वैल्यू मिल गई, ए वन की इसमें आएगी, ए टू की इसमें आएगी। देखिए ए वन की A two, A three, A four, A five, A six, जितना भी वैल्यू था ये सब अब इधर आया करेगा। अब इसके बाद हम इसमें भी लिख लेंगे के आर और बी वन, क्योंकि इसमें हमें चाहिए बी वन का डेटा, ये नेम वाला। ऐसे हम अगले में ले लेंगे के आर सी वन और ऐसे ले लेंगे के आर डी वन। अब हम ये B one C one D one इसलिए लिख रहे हैं क्योंकि इन, क्योंकि इन्हीं सेल की वैल्यू मुझे इसी जगह पे चाहिए है, तो हम इसे इसलिए लिख ले रहे हैं। और साथ ही साथ ये जो हम क्यों लिख रहे हैं के आर, इसका रीजन अभी हम आपको बताएंगे। बता देते हैं कितने हैं, एक दो तीन चार पांच हैं, एक दो तीन चार पांच, एक हमने एक्स्ट्रा ले लिया, इसे हम हटा देते हैं। अब हमने ये तो लिख लें, अब इसे हम पकड़ के ड्रैग कर देंगे तो बी टू सी टू और ये सारे डेटा हमारे अपने आप ऐसे ड्रैग हो जाएंगे। हो गए हैं। अब देखिए हमें क्या करना है। इतना करने के बाद में हमें इस पूरे डेटा को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद हमें कंट्रोल एच प्रेस करना है, जिससे हमारा रिप्लेस का विंडो ओपन होगा। और यहाँ पर हम दे देंगे कि जहां जहां के आर लिखा है वहां वहां हमारा इक्वल टू लिख जाए। क्या होगा, जहां जहां के आर है वहां वहां इक्वल टू हो जाए, तो क्या होगा, सारे के आर हटके वहां पर इक्वल टू आ जाएगा। तो जैसे इक्वल टू ए वन होगा तो ए वन की वैल्यू जो है वो यहाँ पर अपने आप आ जाएगी, क्योंकि ये सेल का वैल्यू किसमें चेंज हो जाएगा, फिर फॉर्मूला में। तो जैसे ही देखना हम रिप्लेस ऑल पर क्लिक करते हैं तो आप देखेंगे कि सारा डेटा हमारा यहाँ पर फाइंड हो चुका है। इसमें क्या हुआ, सारे के आर हट गए, वहां पर क्या हो गया, equal to B one, equal to B two, equal to, equal to, equal to. और आपको पता है जैसे इक्वल टू लगाते हैं तो सेल की जो वैल्यू होती है वो आपकी तो अपने आप इंसर्ट हो जाती है, क्योंकि वो सेल क्या किसमें चेंज हो जाती है, फॉर्मूले में। तो इस तरीके से भी आप transpose फंक्शन का यूज कर सकते हैं। आई होप आप लोगों को ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा और आपको ये वीडियो जरूर यूजफुल भी लगी होगी। अगर ऐसा है तो आप प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको ऐसी और आने वाली वीडियोस के बारे में नोटिफिकेशन मिल सके। बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep learning and exploring. See you soon. Thanks for watching.